मध्य प्रदेश के राज्यपाल और भारतीय जनता पार्टी के नेता lalji tandon का पिचासी वर्ष की आयु में 21 जुलाई 2020 को लखनऊ में निधन हो गया। वे काफी दिनों से कई बीमारियों से ग्रस्त थे। वो दो कार्यकाल तक उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य रहे और वो तीन बार उन्नीस सौ छियानवे से 2009 तक विधानसभा के सदस्य बने रहे थे। आइए इस video में उनके जीवन और राजनीतिक करियर के बारे में जानते हैं। सबसे पहले lalji tandon का व्यक्तिगत विवरण जान लेते हैं। उनका जन्म 12 अप्रैल 1935 को हुआ। जन्म स्थान चौक, लखनऊ, संयुक्त प्रांत, ब्रिटिश भारत था। निधन उनका 21 जुलाई 2020 को पिचासी वर्ष की आयु में लखनऊ, उत्तर प्रदेश, भारत में हुआ। राजनीतिक दल भारतीय जनता पार्टी रहा। आइए अब आपको lalji tandon के राजनीतिक करियर के बारे में बताते हैं। lalji tandon दो बार 1978 से 84 तक उत्तर प्रदेश विधान परिषद के सदस्य रहे और 1990 से 96 तक परिषद के सदन के नेता बने रहे। वे 1996 से लेकर 2009 तक उत्तर प्रदेश विधानसभा के लिए भी चुने गए। 2003 से 2007 के बीच विधानसभा में विपक्ष के नेता भी रहे थे। lalji tandon सुश्री मायावती, जो कि बसपा भाजपा गठबंधन के समय पर उनके शासनकाल में उत्तर प्रदेश मंत्रिमंडल में शहरी विकास मंत्री भी रहे थे। हालांकि इसके पहले भी वे कल्याण सिंह मंत्रिमंडल में मंत्री रह चुके थे। मई 2009 में वो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की रीता बहुगुणा जोशी को 40,000 वोटों के अंतर से हराकर लखनऊ से 15वीं लोकसभा के लिए चुने गए थे। ये सीट 1991 के पूर्व भाजपा अध्यक्ष Atal Bihari Vajpayee के पास लगातार 4 बार से थी। 20 जुलाई 2019 को श्री lalji tandon को आनंदीबेन पटेल की जगह मध्य प्रदेश के 22वें राज्यपाल के रूप में नियुक्त किया गया था और अब उनके देहांत के बाद आनंदीबेन पटेल को मध्य प्रदेश के राज्यपाल का कार्यभार फिर से सौंपा गया है। लंबी बीमारी से जूझने के बाद लखनऊ के मेदांता अस्पताल में पिचासी वर्ष के श्री lalji tandon का 21 जुलाई 2020 को निधन हो गया। अगर ये जानकारी आपको पसंद आई हो तो इस जानकारी को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो ज़रूर सब्सक्राइब करें और देखते रहें Jagran Josh डॉट कॉम।